नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel N Mishra classes में। साथियों, आज हम बात करेंगे कि किस तरह से जो UPRTOU के रिजल्ट आते हैं और उस रिजल्ट में आपका जो एनसी लिखा होता है और एनसी लिखने का कारण जो आपका असाइनमेंट का नंबर न चढ़ना है, इसको हम किस तरह से सही कर सकते हैं, आज हम इसी की बात करेंगे। जैसे कि आपको हम एक रिजल्ट दिखा रहे हैं, देखिए ये रिजल्ट है, यह बीकॉम का रिजल्ट है। इसमें इनके फाइनल ईयर की मार्कशीट आई हुई है और फाइनल की मार्कशीट में इनके पहले पेपर में असाइनमेंट के नंबर नहीं चढ़े हुए हैं। उसके बाद आपके बीकॉम 104, 104, 105, 106, 107, 108, 109, उसके बाद और नीचे भी यह जो पेपर है आपका यह C R M zero one, इसमें भी इनके असाइनमेंट के नंबर नहीं चढ़े हुए हैं। तो अब देखिए इनका रिजल्ट चूँकि आ चुका है फाइनल, लेकिन अभी भी इनका नंबर टोटल शो नहीं कर रहा है। इसके वजह से इनका रिजल्ट प्रिंट होकर के आपके अध्ययन केंद्र पे नहीं आएगा, क्योंकि जब तक रिजल्ट कंप्लीट नहीं होगा, यूनिवर्सिटी में प्रिंट नहीं होगा, तब तक आएगा नहीं। ठीक है, इसलिए सबसे पहले ज़रूरी यह है कि इन असाइनमेंट के नंबर को आपको चढ़वाना है। तो किस तरह से चढ़वाएंगे, देखिए ऐसा उपाय बताने जा रहा हूँ जिससे कि आप घर बैठे असाइनमेंट का नंबर चढ़ा सकते हैं। असाइनमेंट का नंबर चढ़वाने के दो उपाय हैं। सबसे पहले जैसे इन्होंने परीक्षा दिया था जून वाले सत्र में, तो जून का रिजल्ट आया है सितंबर में। अब या तो आप अब क्या करिए कि अब जून के बाद जब जनवरी की परीक्षा होगी और उसका असाइनमेंट जमा होगा आपके लगभग लगभग नवंबर के महीने में, तब आप नवंबर के महीने में असाइनमेंट फिर से लिखिए, जमा करिए, उसका नंबर अपलोड होगा। जब नंबर अपडेट होगा तो नंबर अपडेट होने के बाद वह पोर्टल पे चढ़ेगा और उसके बाद जब जनवरी वाले सत्र की मार्कशीट आएगी तब आपकी मार्कशीट भी उसी के आसपास में आएगी। मान चलिए कि फरवरी के महीने में आपकी मार्कशीट आएगी, यानी आपका सिर्फ अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, पाँच छः महीने का नुकसान होगा। और यह जो प्रक्रिया है इसमें आपको क्या करना है, इसमें आपका घर बैठे बैठे आराम से नंबर चढ़ जाएगा अगर आपने असाइनमेंट जमा किया है तो। अगर नहीं भी जमा किया है तो आप अपने ऐसा अध्ययन केंद्र से आप बता देंगे कि हमने सी एम पोर्टल पे कंप्लेन किया हुआ है, और आप नंबर जब पूछा जाएगा यूनिवर्सिटी से जांच के लिए तो आप बता दीजिएगा कि हाँ हमने असाइनमेंट जमा किया है। चूँकि असाइनमेंट अब यूनिवर्सिटी नहीं जाते हैं, असाइनमेंट आपके अध्ययन केंद्र पे ही चेक होते हैं, तो अध्ययन केंद्र को ही नंबर चढ़ाना होता है। तो देखिए किस तरह से आप इसको सही करवाएंगे। देखिए अब मैं आपको दिखा रहा हूँ कि यह जो रिजल्ट है 28 अगस्त का हमने भेजा हुआ है फाइनल रिजल्ट, ठीक है, देखिए सही नहीं है। तो अब क्या होगा, अब हमने कहा था कि देखिए उनसे कहा था 10 दिन में सही हो जाएगा, ठीक है। असाइनमेंट वाले इस तरह कंप्लेन कर दे रहे हैं 10 दिन में सही हो जाएगा। इन्होंने कहा ठीक है और हो जाएगा सही तो अच्छी बात है, हमने कहा ठीक है। अब देखिए क्या हुआ, हमने फिर क्या लिखा है, कंप्लेन कर दी है, ठीक है। अब देखिए आगे हम बात करेंगे कि किस तरह से सही होगा, ठीक है।
चलिए अब आते हैं नीचे। अब देखिए यहाँ पे आप क्या करेंगे, यह आपको दिख रहा है जन सुनवाई, आप इसी पे कंप्लेन जा कर के करेंगे मुख्यमंत्री के पोर्टल पे। इस पर आप शिकायत करेंगे, रजिस्टर ग्रीवेंस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप क्या करेंगे, सबसे पहले अपना यहाँ पे नाम पता डालेंगे। नाम पता डालने के बाद आप आगे नेक्स्ट करेंगे, डिपार्टमेंट क्लिक करेंगे, यहाँ पे उच्च शिक्षा विभाग, उच्च शिक्षा में कैटेगरी को परीक्षा या केंद्र संबंधित, ठीक है, कुछ घोटाला कर देते हैं। उसके बाद यूनिवर्सिटी या नमो विश्वविद्यालय, उसके बाद अपनी डिटेल्स यहाँ पे लिखेंगे। जैसे कि आ, हमने लिखा, और चलिए ठीक है, यहाँ पे वो नहीं होगा बोलने वाला, तो कोई बात नहीं, हम लिख देते हैं। जैसे हमने कुछ भी लिख दिया, आपको क्या लिखना मैं अभी आपको दिखाऊंगा आगे, ठीक है, कि आपको क्या लिखना है। ये हमारी शिकायत हो गई। शिकायत बाद हम नेक्स्ट करेंगे। यहाँ पे अपना हम क्या करेंगे, पता डालेंगे। जैसे मान लीजिए कि हमारा पता क्या है, हमारा जिला चंदौली हो गया, ठीक, चंदौली बाद में हम तहसील सकलडीहा कर लिए, पुलिस स्टेशन में भी हम आगे चलते हैं, चलिए सकलडीहा ही कर लेते हैं। ब्लॉक में भी हम सकलडीहा ही कर लेते हैं और ग्राम पंचायत में वहाँ चले कि हम बसीला कर लेते हैं या बथावर भोजापुर जो भी है, ठीक है, आ, हम बलारपुर ही कर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद विलेज है, विलेज में हम यहाँ पे बलारपुर सेलेक्ट कर दिए। आपका पता जो है वही पूछेगा, नेक्स्ट करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट करने पर पूछेगा कि आपके पास कोई रिजल्ट का पीडीएफ है, उसको अपलोड कर दीजिए। गैलरी में अगर आप फ़ोटो रखे हैं जिसकी शिकायत कर रहे हैं आप, तो उसको अपलोड कर दीजिए, या कुछ भी अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, यहाँ ओटीपी क्लिक करेंगे और ओटीपी आएगी। ओटीपी आने के बाद आपकी शिकायत रजिस्टर्ड हो जाएगी, ठीक है। इस तरह से आपको करना है। शिकायत रजिस्टर्ड होने के बाद अब हम देखेंगे कि इसमें क्या करना होता है। अब आप ट्रैक ग्रीवेंस पे जाएंगे, जैसे कि हमने पुरानी शिकायतें की हैं तो उनको मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे कि देखिए जिनका मैं आपको दिखा रहा था अभी रिजल्ट, देखिए उनका मैंने शिकायत किया हुआ था किस तरह से। प्रार्थी अंकित द्विवेदी पुत्र संतोष द्विवेदी बीकॉम का छात्र है, जिनका नामांकन संख्या इतना है। प्रार्थी के अंतिम सेमेस्टर के परीक्षा परिणाम में आठ विषयों के विषय लिखा है हमने। अधिन्यास के अंक अंकित नहीं है, जबकि प्रार्थी ने अध्ययन केंद्र का नाम आप लिखेंगे पर अपना संपूर्ण अधिन्यास कार्य करके जमा कर दिया है। अतः महोदय से निवेदन है कि जांच करके इस अपूर्ण परीक्षा परिणाम को पूर्ण करने की कृपा करें। इन्होंने अपना असाइनमेंट लिख के जमा किया था, लेकिन अध्ययन केंद्र से नंबर नहीं चढ़ा था त्रुटिवश, इसीलिए इनका रिजल्ट रुका हुआ था। अब देखिए इन्होंने आख्या क्या की है। इन्होंने आख्या की है कि आपके शिकायती पत्र के संदर्भ में सूचित करना है कि आपके अंक पत्र में वांछित अंक संशोधन कर दिया गया है। दो कार्य दिवसों में वांछित अंक जो है वह क्या होगा, आपके रिजल्ट करेक्शन फोल्डर में दिखाई देने लगेगा। वहाँ से आप अपना अंक पत्र डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। अब यह क्या हो गया, मामला का निस्तारण हो गया। अब हमने 28 तारीख को शिकायत की थी। अब देखिए यहाँ पे देखिए हमने 28 शिकायत की थी और यह देखिए यह आपका जो हमने कहा था, यह देखिए ये 28 तारीख का ही क्या है, यह मैसेज भी 28 तारीख का ही, 28 अगस्त का ही है, ठीक है। 28 अगस्त को हमने शिकायत किया था। अब देखिए 28 अगस्त को हमने शिकायत किया और रिजल्ट इनका मांग चलिए कि पाँच पाँच से छः दिनों में, और स्टडी स्टडी मतलब कि यह दो दिन पहले का है, तो दो दिन पहले में हमने क्या किया, कि इनको रिजल्ट भेज दिया कि आप पास हो गए हैं, आपका sixty nine point two five number है। अब देखिए इनका रिजल्ट मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखिए यहाँ पर शो करा पास इन फर्स्ट डिवीजन, ठीक है। अब आगे देखिए सारे नंबर यहाँ पे असाइनमेंट के चढ़ चुके हैं, कोई भी असाइनमेंट का नंबर बाकी नहीं रह गया है। पिता के नाम से आप चेक कर सकते हैं, संतोष कुमार द्विवेदी, ठीक है। अब ये पास हो चुके हैं। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, सही करा सकते हैं। अभी मैं आपको एक और दिखा दे रहा हूँ, जैसे कि अभी एक लोग और थे, अब देखिए अब इनका भी रिजल्ट का मामला उस दिन वही था, अट्ठाईस तारीख के देखिए इन्होंने रिजल्ट भेजा था। उन्होंने कहा कि सर नहीं हुआ है हमारा, उन्होंने कहा कंप्लेंट कर दीजिए, दस दिन में सही हो जाएगा। उन्होंने कहा ठीक है सर। अब देखिए जैसे कि यह रिजल्ट है नीलकमल जी का, अब नीलकमल जी का रिजल्ट है और इसमें असाइनमेंट इन्होंने एकल विषय का परीक्षा दिया था, असाइनमेंट का नंबर फर्स्ट ईयर का नहीं चढ़ा था, रिजल्ट कंप्लीटेड नहीं दिखा रहा था, ठीक है। अब देखिए इनका हमने कहा कंप्लेंट कर दीजिए, सही हो जाएगा। हमने कहा कि आप ऐसे लिखिए, प्रार्थी मंजीत कुमार पुत्र केशव प्रसाद ने एकल विषय संस्कृत में प्रवेश लिया था। इसी तरह आपको लिखना है, जिसका रजिस्ट्रेशन नंबर ये है, प्रार्थी के अंतिम वर्ष का परिणाम आ चुका है, परंतु इन विषयों के अधिन्यास के अंक नहीं दिखाई दे रहे हैं, देखिए प्रार्थी ने अधिन्यास जमा किया है, अतः महोदय से निवेदन है कि जाँच करा के अंक चढ़ाने की कृपा करें, ठीक है। जन सुनवाई ऐप इंस्टॉल करके उच्च शिक्षा विभाग में UPRTU सेलेक्ट करके लिख दीजिए, हो जाएगा। फिर हमने कल पूछा इनसे कि आपका सही हो गया है, तो उन्होंने कहा हाँ सर। देखिए नील कमल जी का जैसे कि इन्होंने शिकायत किया था, इनका भी था और इनके मित्र का भी था। देखिए इनका नंबर शो करने लगा तीन सौ छियासठ में, पाँच सौ में तीन सौ छियासठ पाए हुए हैं और असाइनमेंट के नंबर इनके शो करने लगे। तो इसीलिए कह रहा हूँ कि अगर आपको करना है तो आप सीधे सी एम कंपनी पोर्टल पर जाइए और जाने के बाद आपको करना कुछ नहीं है, आपको सिर्फ और सिर्फ एक शिकायत कर देनी है। अच्छा, ध्यान ये देंगे कि शिकायत करने के बाद आपको अपने ये जो अधिन्यास जमा आपने किया अध्ययन केंद्र पे, वहाँ पे आपको बता देना है ज़रूर से, नहीं तो वो कह देंगे कि नहीं इन्होंने नहीं जमा किया है तो आपका नंबर नहीं चढ़ पाएगा और रिजल्ट नहीं आ पाएगा। एक चीज़ और जान लीजिए इसी के साथ साथ आपका जो रिजल्ट बन करके आएगा तो आप अक्सर रिजल्ट रिजल्ट आल वाले में अपना रिजल्ट चेक करते हैं, यहाँ आपको रिजल्ट नहीं चेक करना है, आपको रिजल्ट करेक्शन वाले में अपना रिजल्ट चेक करना होता है। जिसका रिजल्ट करेक्शन होता है वो यहाँ चेक करेगा, न कि रिजल्ट आल पर जा करके यहाँ पर क्लिक करके जून 2024 की परीक्षा दिए थे इसमें आपका गड़बड़ हो गया था तो यहाँ पे आप जाएंगे तो आपका काम नहीं हो पाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपका रिजल्ट करेक्शन वाला नहीं शो करेगा, आपका पुराना रिजल्ट ही शो करेगा यहाँ पे जो गलत था, ठीक है। तो आशा करता हूँ कि आपको जानकारी अच्छी लगी होगी और मुझे नहीं लगता कि अब इसके बाद अभी कोई की आपकी शंका है, अगर मान लीजिए कोई समस्या होगी तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। इसी के साथ मैं नितेश मिश्रा आपसे विदा लेता हूँ, धन्यवाद।